लेकिन चलते चलते जब समुद्र आता है तो किसी की नहीं हमत नहीं होती कि इस समुद्र को पांकर के लंका में कैसी पोचा गया है तब जावन जी ने हनुमान जी को उनका बल याद कराया क्योंकि पश्पन में हनुमान जी भी जो इनको शक्तिया मिली थी उनका तुल्पयों करते थे शादू संतों की तपश्या को भद करते थे उनके कपड़े नदियों में टाल देते थे तब रिशिय के अनुमान जी को श्राप किया था कि तुमें यह जो शक्तिया मिली है तुम इसको अच्छे भूल जाओ अगर भुस्य में किसी ने आपको याद दिलाया तो यह आपको याद आजाएगा कि आप इतने बद्वान हो तक समुद्र के किनारे जापती ने हनुमान जी को उनकी सुक्तियों को याद कराया सपड़ कराया कब हर्णो जीने एकि सलानमानी तक समुद्र को फाहर करके जब लगा की तरह पढ़ रहे थे तो देतामने यह सचा कि हाद हर्णों की लग्का में जा रहे हैं तो क्यों रहें की प्रिक्षा लेजाएँ और लोनों ने सूर्फा के वहिया ते जाए और हनुमान जी की सक्तिका ये देखो तब सूर्शाम आता मिलती है और इन हनुमान जी माराज उड़ते हुए अकास मार्चे लग्का की तरफ पढ़ रहे हैं ये सीन आपके साथ में प्रस्टुट है तो देखो के हनुमान जी की सक्तिका प्रिक्शन करने के लिए सुर्शाम आता को भेया है और देखे अभी आगे क्या होता है प्रस्टुट पार आपके साथ में प्रस्टुट। है बना की साथ में फिखो प्रिका जीए इमाता मेराफ डिए सबस्ती है तो देखें, सबस्ते प्रबदर्द्ट करते हैं मेराफ भाफ अनुगापूट्ग एमाता अपने काये पेसे प्रबदर्ट करते हैं तो देखिए सिद्रों, माता सूर्चा अपना शरीर इतना बिड़ा कर लेती है, कि एक विंकिनाल रूम धारण कर लेती है, हनुमान जी माराज भी, जैसे ही ब्राम गॉकप ने आपको बताते हैं, तो सूर्चा माता कहती है, कि हाई हनुमान जी, मैं तो अपनी परिक्षा ले ब्राम भी, आप